Hello Jharkhand, welcome to Learners Garage Education. कैसा चल रहा है प्रिपरेशन भाई? आज मैं jharkhand cgl 2022 का पेपर वन को डिस्कस करने वाला हूं और पेपर वन में आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट। क्या रहेगा? English language test. आप लोग को अच्छे से पता है हिंदी पेपर और इंग्लिश पेपर दोनों मिलाकर आपको थर्टी परसेंट लाने हैं। अगर थर्टी परसेंट नहीं आता है तो आगे कोई जांच नहीं होगा, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। वीडियो का यह ज़्यादा पार्ट नंबर फोर है, पार्ट वन टू और थ्री आप लोग जाके रिवाइज कर लीजिएगा और हिंदी का भी लेक्चर जाके अच्छे से देखिए यार, फायदा जरूर होगा। ठीक है, बाकी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत सारे फ्रूटफुल चीज़ें मैं यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ। और आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा भाई, और अपना कोई फीडबैक होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो का पार्ट नंबर फोर। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और बता देता हूँ, जो क्लोज टेस्ट है आपका और जो पैसेज है अनसीन पैसेज, ठीक है, उसका भी वीडियो आप लोग जल्द से जल्द आप लोग को देखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का पार्ट नंबर फोर। आज का फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको इंप्रूवमेंट करना है। तो Saibal has got an extensive to finish writing writing his thesis. ठीक है, तो कोई एक को किसी को एक्सटेंशन देने की बात की जा रहा है, यानी कि समय देने की बात की जा रही है, तो यहाँ से गड़बड़ वर्ड है, एन एक्सटेंसिव नहीं एन एक्सटेंशन वर्ड यूज होना चाहिए। बात समझ में आ रही है? क्या होना चाहिए? एन एक्सटेंशन वर्ड यूज होना चाहिए, क्योंकि किसी को एक्सटेंशन देते हैं। एक्सटेंसिव मतलब होता है लार्ज स्केल पर, समझिए थोड़ा सा। एक्सटेंसिव मतलब होता है कोई चीज़ लार्ज स्केल पर काम करना, ठीक है, लेकिन एक्सटेंशन का मतलब होता है कि किसी को ज़्यादा समय देना कोई काम करने के लिए। तो यहाँ पे जो साइबल था उसको क्या किया, उसका राइटिंग को फिनिश करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा समय दिया गया, तो यहाँ पे सही वर्ड एक्सटेंशन लगना चाहिए। बात समझ में आ चुका है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, she stood by him under all conditions and undaunted by anything. ठीक है, तो बोल रहा है कि क्या था, जो वह जी थी से उसके साथ अंडर ऑल कंडीशन और अनडाउंटेड बाय एनीथिंग। अनडाउंटेड मतलब होता है बिना डरे हुए, तो क्या था अनडाउंटेड मतलब बिना डरे हुए, तो किसी से बिना डरे हुए जो है से क्या था, वो जो है से उसके साथ उसके मतलब पक्ष में खड़ी थी। तो इसके लिए देखिए एक वर्ड यूज होता है थ्रू थिक एंड थिन। क्या होता है, किसी के पक्ष में आप लोग बिना डरे हुए डटे हुए हैं तो उसके लिए यूज होता है थ्रू थिक एंड थिन। क्या होता है, थ्रू थिक एंड थिन। एक तरह का इडियम है थ्रू थिक एंड थिन। और थ्रू थिक एंड थिन का मीनिंग होता है अंडर ऑल सर्कमस्टांसेस, मतलब किसी परिस्थिति में किसी के साथ आप दे रहे हैं तो वहाँ पे आप इस वर्ड को यूज कर लीजिएगा, through thick and thin. Okay, एक इडियम है। थ्रू थिक एंड थिन का मतलब वही लिखा हुआ है, अंडर ऑल सर्कमस्टांसेस, किसी परिस्थिति में। और डाउन का मतलब होता है डरा हुआ, डराना, धमकाना, इस तरह का चीज़ होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the school was very cooperation when we made a documentary film there. तो वहाँ पे बात की जा रही है कि जब डॉक्यूमेंट्री फिल्म वहाँ बनाया गया तो स्कूल बहुत ज़्यादा क्या था, सहयोगी तरह का था। तो सहयोगी वर्ड के लिए हम लोग कोऑपरेटिव यूज करते हैं, कोऑपरेशन नहीं। कोऑपरेशन मतलब होता है सहयोग। क्या होता है, कोऑपरेशन मतलब होता है सहयोग, लेकिन अगर कोई आदमी सहयोगी है तो उसके लिए कोऑपरेटिव वर्ड यूज होना चाहिए। तो यहाँ हमको वर्ड चाहिए कोऑपरेटिव, तो स्कूल वाज वेरी कोऑपरेटिव, क्या होना चाहिए था, कोऑपरेटिव होना चाहिए था, कोऑपरेशन नहीं होना चाहिए था।
ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो चलिए, कोऑपरेशन मतलब सहयोग होता है, कोऑपरेटिव मतलब सहयोगी, तो बहुत ज़्यादा सहयोगी था, तो वेरी कोऑपरेटिव लगा दीजिए, आपका सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। शीला वाज रिप्रीमेंडेड। रिप्रीमेंडेड मतलब क्या होता है? किसी को डांट फटकार लगाना। इसके लिए एक और, एक और वर्ड याद रखिएगा, rebuke, R E B U K E. Rebuke मतलब होता है किसी को डांटना फटकारना। ठीक है, तो डांटना फटकारना का सेंस में हम लोग इसका यूज करते हैं। तो जब शीला क्या थी, रिप्रीमेंड की गई by the school marshal for coming lately to the school. Simply ये बात कही जा रहा है कि जब वो स्कूल लेट पहुंची तो वह डांट, उसको डांट पड़ा। ठीक है, तो स्कूल लेट पहुंचने के लिए हम लोग लेटली वो का वर्ड यूज नहीं करते हैं, उसके लिए हम लोग लेट का यूज करते हैं। अब इसमें अंतर क्या है, थोड़ा सा समय लेते हैं, फिर से लौट के आएंगे। लेट का मतलब होता है देर करना, क्या करना, देर करना, और जबकि लेटली का मतलब होता है हाल ही में, क्या होता है, हाल ही में, रिसेंटली। तो एक समझिए इसका, you have started preparation late, आपने जो है प्रिपरेशन लेट स्टार्ट किया है। और दूसरा स्टेटमेंट है you have started preparation lately, आपने हाल ही में प्रिपरेशन स्टार्ट किया है। बात समझ में आ रही है? तो दोनों में लेट और लेटली में डिफरेंस समझ जाइए, आराम से बन जाएगा। तो स्कूल में किसी को हाल ही में आने के लिए क्यों डांटा जाएगा, कॉमन सेंस की बात है, लेट आया होगा तभी तो उसको डांट पड़ रही है, तो यहाँ पे लेट जाना चाहिए था सही वर्ड, समझ में आ चुके हैं। तो चलिए इसका आंसर डी हो गया इधर से, और बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Kunal looked very manliness, manliness in his police station. क्या लगता है कुणाल जो है सब क्या होता है, दिखता है बहुत ज़्यादा मैनलीनेस अपना पुलिस स्टेशन में, तो क्या होगा इसके लिए सही वर्ड? तो मैनलीनेस मतलब होता है कि एक मैन के जैसा, एक अच्छा मैन के जैसा, पूरा मैन के जैसा प्रॉपर्टी कैरेक्टरिस्टिक सब, ठीक है, इसे तो ठीक है कैरेक्टर बोल सकते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स तो बोलेंगे नहीं। देखिए सही वर्ड होना चाहिए मैनली, क्या होना चाहिए, मैनली सही वर्ड यूज होना चाहिए। और मैनली क्यों होना चाहिए कि मैनली का मतलब होता है good qualities related to man, तो मैन से रिलेटेड जो गुड क्वालिटी होता है उसके लिए हम लोग मैनली वर्ड का यूज़ करते हैं, मैनलीनेस का यूज नहीं करते हैं। तो यहाँ पे मैनली चला जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन सी को मारिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नो सेन पर्सन और government can tolerate terrorist of any degree और काइंड। ध्यान से समझिएगा, सेन का मतलब होता है एक तरह का बुद्धिमान आदमी, ठीक है, वाइज आदमी। क्या होता है, वाइज, वाइज मतलब बुद्धिमान। इसका अपोजिट इनसेन होता है ना, इनसेन मतलब मैड, ठीक है। देखिए हम लोग अगर किसी डिग्री और डिग्री ऑफ काइंड का मतलब क्या होता है, अमाउंट होता है, क्या होता है, किसी भी तरह का, कम या ज़्यादा या किसी तरह का। तो क्या टेररिस्ट का किसी डिग्री कम या ज़्यादा ऐसा होता है क्या? नहीं, टेररिस्ट का कम या ज़्यादा नहीं होता है। डिग्री और काइंड के लिए वर्ड यूज होना चाहिए टेररिज्म, ठीक है, उस वो टेररिज्म कम या ज़्यादा या किसी तरह का हो सकता है, टेररिस्ट नहीं, ठीक है। टेररिस्ट जो है से अब तो पाकिस्तान तो बोल ही देता है कि एक तरह का गुड टेररिज्म है और बैड टेररिज्म है, तो उस तरह से हम लोग को सोच कर नहीं चलना है, जो एक्चुअली में है उसी पर हम लोग को फोकस करनी है, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ पे टेररिज्म वर्ड यूज होना चाहिए कि हम लोग किसी तरह का टेररिज्म को नहीं टॉलरेट कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी तरह का और किसी भी अमाउंट में, कम या ज़्यादा भी नहीं। तो बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे टेररिज्म वर्ड जाएगा, टेररिस्ट नहीं, ओके, समझ चुके होंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। द बोट वाज ड्रॉन्ड, क्या था? बोट वाज ड्रॉन्ड, बोट जो है से क्या हो गया? डूब गया। तो क्या इसका इंप्रूवमेंट होना चाहिए? वाज सिंक होगा, वाज संक होगा, नो इंप्रूवमेंट या वाज ड्रॉन होगा? तो देखिए एक्चुअली में नॉन लिविंग थिंग के लिए हम लोग ड्रॉन यूज करते हैं। जैसे ड्रोन है ना, D R O W N, इसका भीतरी है ड्रोन। तो ड्रोन होता है, संक है, भीतरी है सिंक का। तो ड्रोन और सिंक दोनों डूबने के लिए यूज होता है, लेकिन ड्रोन जो होता है नॉन लिविंग थिंग के लिए यूज होता है। क्या होता है? ड्रोन जो सॉरी, ड्रोन जो होता है लिविंग थिंग के लिए होता है और सिंक होता है सर नॉन लिविंग थिंग के लिए होता है। तो बोट एक नॉन लिविंग थिंग था, इसीलिए इसको ऑप्शन बी चला जाएगा। तो वाज संक होना चाहिए, ड्रोन नहीं। ड्रोन जब कब होगा? ड्रोन तब होगा जब क्या होगा, जब कोई, समझिए, जब कोई लिविंग थिंग डूबेगा, ठीक है। तो ड्रोन हम लोग लिविंग थिंग के लिए यूज करते हैं और सिंक यूज करते हैं नॉन लिविंग थिंग के लिए। तो बोट नॉन लिविंग था, इसीलिए उसको ड्रोन हटाकर आप लोग सिंक कर लीजिएगा, सिंक का भीटू देख लीजिए, भीतरी देख लीजिएगा, संक, तो आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। समझ में आ चुका है ना ड्रोन वर्सेस सिंक। चलिए, I would like to tell you about this my friend said John. कहता है ना कि हम तुमको जो है, I would like to tell you about this my friend, तो दिस माय फ्रेंड यहाँ पे नहीं होना चाहिए, जॉन बोला। तो about this friend of mine होना चाहिए, यानी कि हम तुमको क्या बताना चाहते हैं, माय फ्रेंड का नहीं, हम तुमको अबाउट, हमको फ्रेंड के बारे में बताना चाहते हैं, तो about this friend of mine जो कि मेरा है। तो इस तरह से सेंटेंस इसको बनाइएगा, समझ में नहीं आया ना। I would like to tell you about this my friend said John. John बोलता है कि हम तुमको बताना चाहेंगे कि यह मेरा फ्रेंड है, ठीक है। क्या है कि यह मेरा फ्रेंड है। तो यहाँ करने के लिए, इसको मीनिंग देने के लिए दिस फ्रेंड ऑफ माइन होगा। क्या होगा? This friend of mine use होना चाहिए, ठीक है। तो इस meaning this friend of mine लगाइएगा, तब जाके इसका करेक्ट मीनिंग निकल कर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आइदर किरण और Mala is sure to be chosen for the school debate team, ठीक है। तो आइदर किरण और Mala is sure to be chosen. देखिए यहाँ पे अगर बात कीजिएगा थोड़ा सा, तो जो सेंटेंस है वह थोड़ा सा उसको चूज किया जाना है, तो एक फ्यूचर रेफरेंस की बात कर रहा है। फ्यूचर रेफरेंस में हमको क्या लगना चाहिए? शैल या विल भी लगता है, ठीक है। क्या लगता है? शैल या विल भी। तो यहाँ से ई जे एम आर नहीं होगा, फ्यूचर की बात है तो विल और शैल लगेगा। तो आइदर किरण और माला विल कर दीजिए इसको, ठीक है। फ्यूचर टाइम की बात है तो विल लगेगा, तो ऑप्शन सी चला जाएगा, ठीक है। फ्यूचर टाइम की बात है कि चुना जाएगा स्कूल के डिबेट टीम के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देख लीजिएगा यही सारा यहाँ पे लिखा हुआ था कि सेंटेंस के फ्यूचर एक्शन के बारे में बात कर रहा है। कुछ कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट समझ लीजिएगा कि कुछ कुछ कोरिलेटिव कंजक्शन है, जैसे आइदर और होता है, नीदर नॉर होता है, नॉट ओनली बट आल्सो। तो इस केसेस में इन लोग करता क्या है कि जो सब वर्ब लेता है नियरेस्ट सब्जेक्ट का होता है। वर्ब क्या लेता है? जो नियरेस्ट सब्जेक्ट होता है उसी के अनुसार वर्ब आता है। जैसे neither Vishal nor his family members Are ready to discuss this matter. ध्यान दीजिएगा, तो विशाल और न तो विशाल न ही उसका फैमिली मेम्बर। अब मैं विशाल के अनुसार यहाँ आर लगा नहीं, इज लगा नहीं ना, इस फैमिली मेम्बर के अनुसार लगा, ये नहीं होगा। तो नियरेस्ट सब्जेक्ट कौन है, फैमिली मेम्बर, तो इसके अनुसार यहाँ पे वर्ब आता है, तो आर लग गया। बात समझ में आ गया। और डिस्कस के बाद अबाउट नहीं लगता है, इसको याद रखिएगा। डिस्कस ही का मतलब होता ही है कि टॉक अबाउट, तो डिस्कस के बाद अबाउट वर्ड यूज नहीं होता है, कहीं होगा तो देख लीजिएगा, एरर वहाँ होगा, ठीक है। तो समझ चुके हैं आप लोग, ठीक है, फ्यूचर की बात थी इस सेंटेंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्लाइड कैसे रह जा रहा है blank. Tom was standing besides the school house poster when the ball rolled towards him. तो ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा दो वर्ड का कंफ्यूजन है, फिर से लौट के आते हैं। दो वर्ड होता है बिसाइड और बिसाइड्स। क्या होता है, बिसाइड और बिसाइड्स, दोनों में अंतर समझिए। बिसाइड का मतलब होता है किसी के बगल में या किसी के नज़दीक, जबकि बिसाइड्स का मतलब होता है इन एडिशन टू या टू एक्सेप्ट समबडी और समथिंग, को छोड़कर या के अलावे। तो क्या बिसाइड मतलब के अलावे हो गया और बिसाइड मतलब के बगल में हो गया। तो वहाँ खड़ा था के अलावे कि के बगल में, <laughs> के बगल में ना खड़ा था। The Tom was standing beside the school house poster, school house के पोस्टर के जस्ट बगल में या उसके नेक्स्ट टू खड़ा होगा कहीं पे, तो उसके लिए बिसाइड वर्ड यूज होना चाहिए। क्या होना चाहिए, बिसाइड। तो बिसाइड्स हटा दीजिए, बिसाइड लगा दीजिए। तो standing beside the school house poster. तो यही तरह इसमें गड़बड़ी था। तो बिसाइड और बिसाइड्स में अंतर समझ चुके होंगे आप लोग। बिसाइड का मतलब होता है कि बगल में, ठीक है, और इन बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावे या किसी चीज़ को छोड़कर। The manager is not dismissed but he is definitely under a cloud. चलिए इसका मीनिंग आपको बताना है अंडर अ क्लाउड का। तो इडियम है एक तरह का। तो अंडर अ क्लाउड का मतलब होता है अंडर सस्पिशन। क्या होता है, अंडर सस्पिशन, ठीक है। तो अंडर सस्पिशन मतलब संदेह के घेरे में। तो अंडर अ क्लाउड है आप लोग, इसका मतलब है कि अंडर सस्पिशन है, ठीक है। तो चलिए इसको कीजिएगा। स्क्रूटनी मतलब जांच करना होता है ना, स्क्रूटनी। चलिए, four years I could not shake off the trauma of that day, ठीक है। तो ट्रॉमा मतलब होता है कि एक बहुत बुरी तरह का जब मेंटल इलनेस टाइप का हो जाता है जिसको आप भूल नहीं पाते हो, तो वहाँ पे ट्रॉमा होता है। तो सेक ऑफ का मतलब होता है क्या, फॉरगेट। क्या होता है, सेक ऑफ का मतलब फॉरगेट होता है। तो four years I could not shake off the trauma of the day. तो सेक ऑफ का मतलब क्या होता है, फॉरगेट, मतलब भूल नहीं सक पा रहा हूँ यार उस दिन का जो बुरा सिचुएशन मेरे साथ हादसा हुआ था उस चीज़ को मैं भूल नहीं पा रहा हूँ। तो सेक ऑफ मतलब होता है फॉरगेट करना। यहाँ पे लिखा होगा सेक ऑफ मतलब गेट अवे फ्रॉम समबडी और समथिंग, ठीक है, किसी चीज़ को वहाँ से निकालना। और ट्रॉमा मतलब वही बताया मैं कि डीपली डिस्टर्बिंग और डिस्ट्रेसिंग जो इवेंट होता है, आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो जाता है, कोई बुरा सिचुएशन, तो उसको ट्रॉमा बोलते हैं, ठीक है, जो थॉट को आप लोग भूल नहीं पाते हैं, ठीक है। तो यही सारा सेक ऑफ लगा दीजिएगा इसमें, मतलब सेक ऑफ का मीनिंग बताना था, सेक ऑफ का मीनिंग फॉरगेट चला जाएगा, जिसको भूल पाना मुश्किल था, ऐसा बुरा हादसा हुआ था। सिट ऑन द फेंस, क्या हुआ, सिट ऑन द फेंस. जैसे बात बात समझिए इसको थोड़ा सा, इस ईडियम को समझने का थोड़ा सा एक देता हूँ। जैसे फील्ड में क्रिकेट का मैच जब होता है तो जब एक खिलाड़ी आउट हो जाता है तो यहाँ से 22 गज के 22 गज से लौट के चला जाता है, तो पवेलियन में आके बेचारा यहाँ पे बैठा रहता है। क्या होता है, यहाँ साइड में बैठा रहता है, बैठा रहता है ना। तो जब यहाँ बैठा रहता है तो क्या हो गया, बैक टू द पवेलियन हो गया। क्या हुआ, बैक टू द पवेलियन आ गया।
तो उस केस में sit on the fence, fence मतलब होता है बाड़, घेरा के में बैठना, ठीक है। तो बाहर बैठा है इसका मतलब क्या हो गया, अब आउट हो गया है फील्ड से, बात समझ में आ चुकी है। तो इसको समझ लीजिएगा to be defeated and dejected, यानी कि जब हार गया और डिजेक्ट मतलब निराश होता है, तो हार, हार और निराश हो गया, तब जाके क्या करेगा बेचारा, फेंस मतलब जुट, मतलब बॉर्डर लाइन पे जाके बैठ जाएगा, ठीक है। तो to be defeated and dejected meaning होता है सिट ऑन द फेंस का मतलब, ठीक है, मतलब किनारे पे बैठा हुआ है, यानी कि बहुत उदास बैठा हुआ है बेचारा, और क्या है, निराश है, हारा हुआ है। तो सिट ऑन द फेंस का मतलब to be defeated and dejected, निराश, हताश। Pull a long face, pull a long face का मतलब क्या होता है, don't pull a long face, इसका मतलब होता है लुक डिजेक्टेड, डिजेक्टेड मतलब सैड दिखना। तो put a long face idiom का मीनिंग होता है निराश दिखना, तो निराश नहीं दिखना है आप लोग को, आप लोग को भी हैप्पी रहना है। तो डोंट लुक डिजेक्टेड या pull a long face. Next है who will believe your cock and bull story. तो कॉक एंड बुल स्टोरी एक इडियम है, इसका मीनिंग होता है एब्सर्ड स्टोरी। एब्सर्ड मतलब क्या होता है, एब्सर्ड का मतलब होता है बेतुका टाइप का स्टोरी। क्या होता है, बेतुका टाइप का स्टोरी, ठीक है। बुल मतलब सांड होता है, तो कह रहा है कि कौवा और, अ, सांड का स्टोरी सुना रहा है, तो इसका मतलब होता है कि बहुत एक बेतुका टाइप का, यानी कि उसमें कुछ, मतलब क्या है, कुछ सेंस है उसमें <laughs> तो बिना सेंस के बात को हम लोग बेतुका स्टोरी बोलते हैं। तो इसका मीनिंग एब्सर्ड स्टोरी होता है। एम्बिगुअस का मतलब होता है अस्पष्ट ना, और ऑथेंटिक मतलब होता है एकदम ओरिजिनल टाइप का, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट टॉपिक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच का, तो थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा इसको। देखिए, I said to my friend can you pick me up after work, बोल रहा है कि मैं अपने फ्रेंड से बोला कि क्या तुम हमको काम के बाद ले सकते, ले जा सकते हो अपने साथ, तो यह बोल रहा है, तो इसको समझिए थोड़ा सा। सेड टू चेंज होता है टोल्ड में, आपको पता होगा, और कैन जो है से क्या होता है, कैन जो है से कुड में चेंज होता है, थोड़ा सा आपको अगर मालूम होगा तो ठीक है, तो समझिए। और उसके बाद इन्वर्ट को हटाने के बाद, अ, दैट आता है, मालूम है ना। अब एक पॉइंट यहाँ पे ये आता है कि यह जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच है, ठीक है, इन जो डायरेक्ट स्पीच है, जो यहाँ पे रिपोर्टिंग, रिपोर्टेड स्पीच है, वो क्या एक तरह का यस नो क्वेश्चन है या डब्ल्यू एच क्वेश्चन है। तो यह यस नो क्वेश्चन का है, ठीक है। यस नो मतलब जिसका आंसर जो है से यस नो में दिया जा सकता है। तो can you pick me after work, क्या ले जा सकते हो, तो हाँ या ना में इसको आंसर दे सकते हैं ना, तो यस नो क्वेश्चन हुआ। तो यस नो क्वेश्चन में इफ और वेदर आता है, इसको याद रखिएगा। क्या आएगा, इफ और वेदर, ठीक है। इसके लिए इन, जब आएगा तो इफ और वेदर आता है, तो दैट और इफ दोनों एक साथ नहीं लगता है, इसलिए यहाँ पे समझा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे यस नो क्वेश्चन देखिएगा कहीं पे दैट नहीं लगाया है, दैट होगा तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि यस नो क्वेश्चन है, तो दो कंजंक्शन एक साथ यूज नहीं कर सकते हैं एक ही जगह पे, समझे। तो इफ का यूज यहाँ पे या वेदर का यूज आएगा, समझिए थोड़ा सा। I said to का टोल्ड में होगा, ठीक है, समझिए थोड़ा सा।
और टोल्ड नहीं होगा तो आस्क्ड होगा मीनिंग के अनुसार, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा टोल्ड आस्क्ड हो गया, टोल्ड ऑफ माय फ्रेंड हो गया, आई कुड इफ, देखिए तो बस सही बनेगा I asked my friend if. देखिए यहाँ से यू जो सेकेंड पर्सन होता है वो किसके अनुसार चेंज होता है, ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट है यहाँ पे आपका माय फ्रेंड, तो इसके अनुसार क्या आएगा, ही आएगा। माय फ्रेंड के लिए क्या आएगा, सब्जेक्टिव केस ही आएगा। उसके बाद कुड आ गया, पिक मी आफ्टर वर्क लगा दीजिए। कुड के बाद वी वन यूज होता है ना, किसी भी मॉडल्स के बाद, मॉडल्स के बाद हमेशा वी वन यूज होता है, ठीक है, कहीं भी बात समझ में आ रही है, बार आ रही है। तो मॉडल के बाद हम लोग वी वन का यूज करते हैं, तो कुड के बाद पिकअप आएगा और लास्ट में फुल स्टॉप। इनडायरेक्ट स्पीच में हमेशा लास्ट में फुल स्टॉप होता है, क्वेश्चन मार्क नहीं होता है, चाहे वह जो इनडायरेक्ट अगर स्पीच आप लोग किसी का पॉजिटिव सेंटेंस का बनाते हैं या फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस का बनाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो है इनडायरेक्ट स्पीच में हम लोग एक स्टेटमेंट किसी को बोलते हैं, किसी से क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, किसी का स्टेटमेंट को अपना शब्द में बोलते हैं, ठीक है, तब उसको इनडायरेक्ट स्पीच बोलते हैं। तो देख लीजिएगा, I asked my friend if लग गया इफ और वेदर, और ही आएगा किसके अनुसार, माय फ्रेंड के लिए यूज होगा ही, ठीक है, जो सेकेंड पर्सन है यू, ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। उसके बाद कुड लगाइए, pick up, pick me up after work. तो आपका सही आंसर क्या हो गया, सही आंसर आपका हो गया डी। समझ चुके हैं अच्छे से यहाँ। तो यही सारा इसको इनडायरेक्ट स्पीच है। कैन का कुड हो जाएगा, मे का माइट, सेल का शुड, विल का वुड, ऐसे ही होता है। Turn around he to he told her, वह उसको बोला कि घूम जाओ, क्या करो, घूम जाओ। तो ऐसे देखिए कुछ किसी को कोई चीज़ बोलिएगा कि पानी लाओ, ठीक है, या फिर कुछ काम करो, गो देयर, ऐसे, तो उसका पैसे बनाना होगा तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है, टू लगा के और बाकी यूज कर दीजिएगा। तो टोल्ड हर है तो क्या हो जाएगा, ही आस्क्ड हर, क्या हुआ, वो उसे पूछा, मीनिंग अनुसार चेंज हो जाता है, आस्क्ड टोल्ड ये सब। तो ही आस्क्ड हर, वो उसे पूछा, ही आस्क्ड हर बोला, टू टर्न अराउंड मतलब घूमने के लिए, ठीक है, टर्न अराउंड, ओके। चलिए, जैसे बोलते हैं ना किसी को, ए घूमो इधर, पलट, पलट सुने है ना, ए पलट <laughs> वही है। तो he asked her to turn around, उसको घूमने के लिए बोलता है। तो ऐसे लग जाएगा, टू के बाद डायरेक्ट जो है सही यहाँ जो आपका जो वर्ड होगा उसको लगा दीजिएगा, आपका पैसिव सॉरी इनडायरेक्ट स्पीच बन जाएगा, ठीक है। चलिए, my friend told me this is not a good book to read. आप थोड़ा सा समझ लीजिएगा इसको। अब देखिए कुछ कुछ वर्ड होता है एक इनडायरेक्ट और डायरेक्ट स्पीच में, जैसे कि दिस का दैट होता है, दिस का दोज होता है, टुमारो का होता है डैट डे होता है, टुडे मतलब टुडे का होता है डेथ दैट डे, टुमारो का होता है द फॉलोइंग डे या द नेक्स्ट डे। तो इस तरह से चेंज होता है। तो दिस का दैट चेंज होता है हमेशा, इसको याद रखिएगा। तो my friend told me that, तो my friend me told me that, that दो बार क्यों आ गया है, क्योंकि एक बार इन्वर्टेड को हटाया तो दैट आएगा ना। तो my friend told me that दिस का दैट हो गया चेंज इनडायरेक्ट में। इज का वाज हो जाएगा, आपको पता है ना कि प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा या प्रेजेंट इंडेफिनिट होता है तो पास्ट इंडेफिनिट में जाता है, तो इज का क्या होता है, वाज होता है। और उसके बाद नोट था तो नोट लगा लीजिएगा, helping word, note negative word, ठीक है। उसके बाद बाकी जो वर्ड है उसको उतार दीजिए। तो my friend told me that that was not a good book to read, समझ गए, दिस का दैट हुआ है, एक दैट तो इन्वर्टेड कॉमा हटा इसलिए आया, समझ चुके हैं ना। तो चलिए, Mary said to Simon, Mary क्या बोलते हैं साइमन से, Sharon and Peter are getting engage next month, ठीक है, गेटिंग इंगेज नेक्स्ट मंथ, देखिए इसका बनाइए तो सेड टू तो टोल्ड में चेंज होगा, समझ गए, सेड टू क्या होगा, टोल्ड में चेंज होगा। उसका साइमन तो आ गया, उसका सारोन और पीटर, थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन है ना, सारोन मतलब किसी का नाम है और पीटर तो चेंज नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा, सारोन और जो पीटर दोनों एक साथ रह जाएगा। उसके अनुसार प्रेजेंट देखिए सेंटेंस किसमें है, आर गेटिंग मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, तो उसका इनडायरेक्ट स्पीच कहाँ जाएगा, पास्ट कंटिन्यूअस में। तो इन लोग के अनुसार क्या होना चाहिए, वेयर होना चाहिए। उसके बाद गेटिंग के बाद आपको बाकी यूज कर दीजिए, गेटिंग इंगेज। और देखिए नेक्स्ट मंथ का क्या होगा, नेक्स्ट मंथ ही होता है, ठीक है। चलिए समझ चुके हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिएगा। My mother said you have been sleeping for twelve hour, तो उसकी मम्मी क्या बोलती है कि तुम बारह घंटा से सो रहे हो, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो माय मदर क्या होता है, सेड, उसके बाद दैट लगाइए। अब देखिए यू है, क्या है, यू है, तो यू एक सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन में ऑब्जेक्ट तो है नहीं, तो ऑब्जेक्ट हम लोग अंडरस्टैंड करते हैं कि हमको बोली, तो उसके लिए आई यहाँ पे यूज किया है। तो my mother said that I had, अब हैव बीन स्लीपिंग है, किसका, किसका सेंटेंस है, तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का, तो वहाँ से पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में इसका जाएगा ना, ठीक है। तो वहाँ पे had been plus V four लगा दीजिए, तो I had been sleeping for twelve hours, ठीक है, समझ चुके हैं। तो ऐसे बनता है यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, यानी कि हैज और have been plus V four को हैड बीन प्लस वी फोर में कन्वर्ट कर देंगे, हैड बीन प्लस वी फोर, ठीक है। और फोर और ट्वेल्व, फोर ट्वेल्व आवर्स हो गया। फोर और सिंस का यूज बताया था ना, भूले नहीं ना है। फोर का यूज हम लोग क्या करते हैं, पीरियड ऑफ टाइम के लिए करते हैं, जैसे बहुत दिनों से, बहुत घंटों से, बहुत सालों से। लेकिन सिंस का यूज कहाँ करते हैं, फिक्स टाइम के लिए, जैसे 2020 से, ठीक है, मंडे से, जनवरी से, ऐसे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। Next question, he said I have been studying in this college for two years. फिर से वही बात है, अब बताया ना अभी, हैज और हैव बीन प्लस वी फोर को हैड बीन प्लस वी फोर में कन्वर्ट करते हैं। तो समझ लीजिएगा, ही सेड क्या होगा, ही सेड आई दैट होगा। आई के लिए हम लोग यहाँ पे क्या यूज किए, ही यूज किए, ठीक है। ही सेड दैट आई, आई के लिए जब आता है तो हम लोग यहाँ पे ही वगैरह यूज कर लेते हैं अपना मीनिंग के अनुसार। तो he had been studying in, अब देखिए दिस वर्ड का किसमें चेंज होगा, दैट में होगा, that college for 2 years, बाकी वर्ड रह जाएगा। तो he said that he had been studying in that college for 2 years, ठीक है। तो वो उसके बारे में बोल रहा है, तो हम लोग बोलेंगे तो जैसे कि आई है ना, तो कोई आदमी बोला, तो अगर हम आपसे बोलूँ किसी के बारे में कि एक आदमी हमको कुछ बोल रहा था, तो मैं बोलूँगा तो आपसे क्या बोलूँगा कि जानते हैं जी वह लड़का है ना, तो वह आया ना, तो वह इसीलिए ऐसा ही यूज करते हैं एज ए सब्जेक्ट, ठीक है। आई अगर किसी आई के बारे में हम बात करेंगे तो ही यूज करेंगे उसके लिए, ठीक है। He said to me have you finished your work, और फिर से यस नो क्वेश्चन आ गया, क्या आपने आ, क्या तुमने अपना काम खत्म कर लिया है, तो यस और नो में आंसर दे सकते हैं, तो ई फॉर वेदर आएगा और इसमें दैट फिर नहीं आएगा, समझ लीजिएगा। तो अगर कहीं पे दैट वगैरह होगा तो हटा लीजिएगा, ऐसे तो कहीं दिख नहीं रहा है। तो सेड टू क्या हो जाएगा, टोल्ड या आस्क्ड में चेंज होता है मीनिंग के अनुसार, तो ही आस्क्ड मी, उसके बाद इफ सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा मी, और मी का सब्जेक्टिव क्या आ जाएगा आई, तो हो गया आपका आई। उसके बाद देखिए सेंटेंस है हैव यू फिनिश्ड, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, तो क्या होगा पास्ट परफेक्ट, यानी कि हैज और हैड प्लस वी थ्री में चेंज हो जाएगा। तो I had finished my work, और लास्ट में फुल स्टॉप। किसी भी इनडायरेक्ट नरेशन में क्वेश्चन मार्क नहीं होता है, हमेशा फुल स्टॉप होता है, ठीक है। तो she asked me if I had finished my work, तो यही आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। राजन सेड टू उर्वशी, क्या है, Rajan said to Urvashi I am going to Kashmir tomorrow, ठीक है, क्या है टुमारो। देखिए सेड टू को टोल्ड में चेंज कर लीजिए, और सेड टू का सेड टू क्या होगा तो सब आराम से गलती काटिएगा, सेड टू का सेड लिखा होगा तो भी गलती काटिएगा, टोल्ड टू लिखा होगा तो भी गलती काट दीजिएगा। हमको तो लगता ही नहीं है कि इसमें बनाने के लिए कुछ बचा ही, ऑप्शन डायरेक्ट डी चला जाएगा। टोल्ड टू, सेड टू को टेल टू नहीं लिख सकते हैं। टोल्ड जो होता है ना, टोल्ड जो होता है ट्रांजिटिव वर्ब है, इसके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, और जो से है से और इनट्रांजिटिव है, इसके बाद हम लोग टू के बाद ऑब्जेक्ट यूज करते हैं, टू के बाद तब ऑब्जेक्ट यूज करते हैं, ठीक है, बात समझ में आ गया। टोल्ड के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, सेड टू के बाद सेड, सेड के बाद टू प्लस ऑब्जेक्ट आता है, समझ चुके हैं। बाकी सेंटेंस समझा देता हूँ। I am going to है यानी कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, तो कहाँ जाएगा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, यानी कि was were plus V four. तो Rajan told Urvashi that, that आया ना, समझ लीजिए। I am बोला है तो राजन बोला है तो उसके लिए क्या हो जाएगा, से टू उर्वशी I am, तो उसके लिए ही लगेगा ना, मीनिंग समझ लीजिएगा। राजन से टू उर्वशी, तो यहाँ से ही लगा, I first person, I first person subject के अनुसार चेंज होता है, तो राजन सब्जेक्ट है तो उसके लिए ही यूज करेंगे सब्जेक्टिव केस, समझे। तो he was going to Kashmir the next day. देखिए अब टुमारो का वर्ड टुमारो नहीं रहता है, ठीक है, टुमारो का जो है टुमारो नहीं रहता है इनडायरेक्ट में, द नेक्स्ट डे या द फॉलोइंग डे आएगा, ठीक है। तो द नेक्स्ट डे यूज कीजिए, ऑप्शन नंबर डी चला गया।
Dhanya complaint I am losing weight steadily, same question फिर से, आई एम लॉसिंग वेट है यानी कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस कहाँ जाएगा, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में, यानी कि was were plus V four में जाएगा, ठीक है। तो धन्या कंप्लेंट है, तो Dhanya complaint that she was losing weight steadily, steadily मतलब तेजी से अपना वेट को लॉस कर रही है। बात समझ में आ चुका है। आई है तो आपका क्या है, first person, first person subject के अनुसार धन्या लड़की है, लड़की के लिए सी यूज हो गया, हो गया, ठीक है। तो चलिए बाकी सारा देख लीजिएगा। ये देखिए इस क्यों कट गया, ये कंप्लेंस कर दिया तो गड़बड़ हो गया। कंप्लेंट का कंप्लेंस कैसे हो सकता है, और ये गलती क्यों हो गया, Dhanya complaint that she is, अब सेम टू सेम सेंटेंस है, यानी कि कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस में लिख दिया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस अब कंटिन्यूअस में थोड़ी होगा, पास्ट कंटिन्यूअस में लिखना भाई उसको, तो वाज प्लस बी फोर लगाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सुमन सेड टू बी, थोड़ा सा ना स्टेट यहाँ पे क्वेश्चन मिस्टेक है, सेड टू मी होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, सेड टू मी। तो Suman said to me did you did you enjoy the Olympic Games in London. London Olympic याद है कि भूल गए, भूलना नहीं है लंदन ओलंपिक। चलिए Suman said to me did you enjoy the Olympic Games in London. London का ओलंपिक क्या तुमने एंजॉय किया, तो देखिए सेड टू क्या होगा, टोल्ड या आस्क्ड में चेंज होता है, किसी से कुछ पूछ रहे हैं तो आस्क्ड लग जाएगा। तो सुमन आस्क्ड मी, अब क्वेश्चन क्या है, क्या एंजॉय किया, तो यस और नो में दे सकते हैं, तो यस नो क्वेश्चन हुआ तो इसलिए डायरेक्ट इफ आएगा। तो if I had enjoy the Olympic Games in London, क्या हुआ, if I had enjoyed the Olympic game, क्योंकि अभी देखें ना आप लोग क्या है, पास्ट, पास्ट है ना, सिंपल पास्ट है, ध्यान से समझिएगा, सिंपल पास्ट है तो सिंपल पास्ट जाता है परफेक्ट में, सिंपल पास्ट भी परफेक्ट में ही जाता है। तो सिंपल पास्ट देखिए यहाँ पे did you enjoy simple past का है तो कहाँ गया, पास्ट परफेक्ट यानी कि had plus, had plus V three में चला जाएगा, ठीक है, तो उस, उस टेंस में उसका बन जाएगा। तो बात समझ गए, Suman asked me if I had enjoy the Olympic Games in London, तो बना लीजिएगा, समझ चुके होंगे ना कैसे किया। डिड यू एंजॉय था पास्ट इंडिफिनिट में, तो पास्ट इंडिफिनिट का कहाँ कन्वर्ट होगा, पास्ट का होगा पास्ट परफेक्ट में, और पास्ट परफेक्ट में हैड प्लस we थ्री लगता है, तो वहाँ पे लगा दीजिए। डिड यू जो था से एक यस नो क्वेश्चन है उसके लिए इफ और वेदर लगता है, और उसके साथ दैट नहीं लगता है, तो ऑप्शन बी चला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिलर्स है, तो फिलर को देखते हैं अब। We all have dash the widowed girl. देखिए तो हम लोग अगर किसी के साथ विडोड मतलब क्या होता है, विडोड मतलब होता है जिस वैसा मतलब जो वीमेन जिसका हस्बैंड डेथ कर गया उसको बोलते हैं विडो, ठीक है। तो विडोड गर्ल के साथ हमारी क्या है, तो हमारी क्या है, सहानुभूति है, क्या है, सहानुभूति। तो सिंपथी के साथ फोर लगता है ना, तो we all have sympathy for The widowed girl. बात समझ में आ रही है? तो ये सिंपैथी के साथ फॉर लगता है, सिंपैथी मतलब सहानुभूति। एक दो वर्ड में जनरली कंफ्यूजन है सबको, सिंपैथी और इम्पथी, ठीक है। सिंपैथी मतलब होता है सहानुभूति और इम्पथी मतलब होता है समानुभूति। जाके हिंदी इसका सर्च कीजिएगा पता चल जाएगा। अब दोनों को थोड़ा सा मीनिंग बताता हूँ। सहानुभूति मतलब होता है कि किसी का प्रॉब्लम को आप समझ रहे हैं, किसी प्रॉब्लम को आप क्या कर रहे हैं कि समझ रहे हैं कि क्या हो रहा है, कि हाँ उसके साथ कष्ट है, ठीक है, उसको कष्ट है तो सिंपैथी देंगे उसको। लेकिन अगर वही प्रॉब्लम आपको है, क्या है, वही प्रॉब्लम आपको है, तब आप बोलिएगा कि ना इम्पथी है, क्या है, इम्पथी है। तो वहाँ से इम्पथी उसके लिए यूज करते हैं जब आपका खुद उस सिचुएशन में है, और सिंपैथी आप सिचुएशन में नहीं है, बस समझ रहे हैं, तो सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए सिंपैथी यूज होता है। और अगर वही सिचुएशन में है तो वहाँ पे इम्पथी होता है। सहानुभूति और समानुभूति, समानुभूति यानी कि एक तरह का अनुभूति, यानी कि एक तरह का मतलब क्या, आ, मतलब मेंटल सिचुएशन में होना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। They organized an event last month in dash with another company. तो देखिए इन है और विथ है, थोड़ा सा ना आपको पता होना चाहिए कि इन कोलेबोरेशन विथ यूज होता है। क्या होता है? इन कोलेबोरेशन विथ मतलब के साथ मिलकर। तो इन कोलेबोरेशन विथ एक यूज होता है आपका, एक तरह से प्रीपोजिशनल फ्रेज है जिसका मतलब होता है के साथ मिलकर। तो आपको पता होना चाहिए कि इन कोलेबोरेशन विथ यूज होता है। तो इन कोलेबोरेशन विथ मतलब के साथ मिलकर। क्या होता है? टू ज्वाइन हैंड मतलब एक साथ मिलकर कोई काम करना। चलिए, the lady dash to be a close relative of ours. क्या है? द लेडी जो है से क्या हुई, पाई गई हमारी क्या, बहुत क्लोज रिलेटिव पाई गई, तो उसके लिए टर्न आउट का यूज करते हैं। टर्न आउट मतलब पाया जाना। तो क्या होगा, अरे वो लेडी के बारे में बहुत चर्चा हो रहा था, बाद में पता चला कि ना रिलेटिव निकल गया, अरे यार वो तो लेडी तो यार हमारा क्या बोलते हैं रिलेटिव निकली, ठीक है। तो ऐसे बोलते हैं, तो उसको टर्न आउट का यूज करते हैं। The lady turn out to be close relative of ours, यानी कि क्या है, क्लोज रिलेटिव्स लगती है, तो यही पाया जाना होता है मीनिंग इसका। ओके, तो देख लीजिए। बाकी थोड़ा सा ना सब जो फ्रेजल वर्ब्स है, मतलब फ्रेजल वर्ब्स किसको बोलते हैं, वर्ब प्लस प्रीपोजिशन को फ्रेजल वर्ब्स बोलते हैं ना। टर्न आउट का मतलब है to be, to be something हो या ना पाया जाना, जिसका मीनिंग आप देख लिया। टर्न अबाउट का मतलब होता है कंप्लीट चेंज करना, या टर्न अबाउट का मतलब घूमने के लिए यूज करते हैं ना टर्न अबाउट। टर्न इन का मतलब होता है किसी पोस्ट वगैरह को छोड़ देना, ठीक है, और या शो करना भी होता है किसी चीज़ को टर्न इन। और टर्न अप का मतलब होता है दिखाई देना, अपीयर होना, ठीक है। तो सारा का मीनिंग आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, one who tries may fail but one who does not try never succeed. तो सक्सीड मतलब कभी सफल नहीं हो सकता है, सक्सीड वर्ड हो जाएगा, सक्सेस पोस्ट पर गेन नहीं होगा। क्या होगा? Who does not try never succeed. तो कोई अगर प्रयास ही नहीं करेगा तो कैसे सफल होगा? तो सही वर्ड सक्सीड होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सक्सीड होना चाहिए।
नेक्स्ट जाता है he dash to help me and called me a fool. तो ही क्या होगा, रिफ्यूज होना चाहिए। क्या होना चाहिए, refuse to, um, help me and called me a fool. क्या हुआ, कोई ऐसा काम किसी को बोले आप जो नहीं किया और आपको बोला कि पागल हो क्या, उस तरह से इस सेंटेंस है तो रिफ्यूज वर्ड जाना चाहिए। रिफ्यूज और डिनाई में थोड़ा सा ना अंतर समझ लीजिएगा। रिफ्यूज जो होता है एक नाउन होता है, वर्ब होता है, तो किसी ऑफर और एक्टिविटी को हम लोग टर्न डाउन यानी कि इनकार करने के लिए उसका यूज करते हैं। बात समझ में आ गया, किसी ऑफर को ठुकराना वगैरह होता है, ठीक है, एक्टिविटी को, तो वहाँ पे रिफ्यूज का यूज करते हैं। जबकि डिनाई एक वर्ब है, जब किसी चीज़ को आप लोग को एक्सेप्ट नहीं करना होता है, क्या होता है, एक्सेप्ट नहीं है आपको, तो वहाँ पे डिनाई यूज कीजिएगा। बात समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे जो है से क्या था, हेल्प को, एक्टिविटी को क्या करना था, हमको क्या करना था, एक्टिविटी में काम उस मतलब हेल्प नहीं करना था, इसीलिए हम उसको रिफ्यूज कर दिए, ठीक है। और डिनाई मतलब कोई चीज़ आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब एक्टिव एंड पैसिव वॉइसेस आता है, ध्यान से देखिएगा इसको भी। अब एक्टिव एंड पैसिव वॉइस का एक चीज़ याद रखिएगा, कभी-कभी ना नरेशन में होता है दिस का दैट हो जाता है, दो दीज का दोज हो जाता है, दिस मॉर्निंग का दैट मॉर्निंग हो जाता है, टुमारो का दैट डे या फॉलोइंग डे हो जाता है, होता है ना। तो इस तरह से कभी-कभी ना आपको देखिएगा कि पैसिव में सब वर्ड को ना दिस को दैट चेंज कर लिया है। पैसिव में कोई भी, कोई भी वर्ड चेंज नहीं होगा, पैसिव सेंटेंस हमेशा भीतरी होगा। और दूसरी बात जो है से टेंस जो है से चेंज नहीं होगा। क्या होगा, टेंस चेंज नहीं होगा, उसी टेंस में होगा। हाँ, बीन लग सकता है, इज लग सकता है, और उसके अनुसार बीइंग लग सकता है। तो ये सब चीज़ कुछ आप लोग को देखने को मिलेगा। वर्ड्स चेंज नहीं होते हैं एक्टिव पैसिव वॉइस में, इस चीज़ का हमें ख्याल रखिएगा क्योंकि दिस दैट में फंसा चुका है बहुत लोगों को, ठीक है। तो please give me your pen and take your seat, तो क्या बनना चाहिए, तो जब प्लीज वगैरह वर्ड यूज आता है ना तो इसको यह देखिएगा, यू हम लोग यूज करते हैं यू आर रिक्वेस्टेड टू या यू आर ऑर्डर टू, इस तरह के प्लीज या काइंडली वर्ड यूज आता है तो हम लोग यूज करते हैं। तो you are requested to give you me your pen, अपना पेन दो एंड टेक योर सीट, तो यू आर रिक्वेस्टेड टू से बनता है ना, जैसे कि प्लीज और काइंडली वगैरह वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, हम लोग वहाँ पे जो है से, अ, you are requested, requested to, you are order to, इस तरह का वर्ड को यूज करते हैं। तो you are requested to give me your pen and take your seat, ऐसे बना दीजिएगा। और काइंडली रिक्वेस्टेड वर्ड एक साथ नहीं होता है, काइंडली रिक्वेस्टेड कहीं कहीं वर्ड मिलेगा, यू आर काइंडली रिक्वेस्टेड, तो काइंडली और रिक्वेस्टेड एक साथ वर्ड नहीं होता है यूज, ठीक है। तो समझ चुके हैं ना इसका पैसिव वॉइस, तो यू आर रिक्वेस्टेड टू से बनता है, इसको पैटर्न थोड़ा सा याद रखिएगा। The prisoner is known to have assaulted the warden earlier too, मतलब प्रिजनर के बारे में वो तो है, वो तो वार्डन को पहले भी तंग कर चुका है, ठीक है। देखिए तो जब प्रिजनर ये सब काम किया था, ठीक है, तो अब कोई चीज़ जाना जाता है, कोई चीज़ जाना जाता है, ऐसा पाया जाता था तो या पाया जाता है, तो उसके लिए हम लोग इट इज़ का भी यूज करते हैं। ऐसा पाया जाता है या ऐसा पाया गया था, इट इज़ नोन दैट, ठीक है, क्या है, it is known that the warden has been assaulted by the prisoners earlier too.
ठीक है, तो यहाँ से क्या हो गया, इट इज़ नोन, हम लोग जो नोन था उसके लिए हम लोग इट इज़ नोन लगा दिए। उसके बाद वार्डन लाए, तो यहाँ पे क्या लाए, वार्डन को लाए, द वार्डन को, उसके अनुसार हम लोग क्या लगा दिए, उसके अनुसार एक वार्डन थी तो हैज बिन लगा दिए। क्या हो गया, हैज बिन लगा दिए, और उसके बाद भी थ्री लगा दिए असॉल्टेड, और किसके द्वारा किया गया था, बाई प्लस एजेंट लगा दिए जो कि प्रिजनर था, और बाद में लास्ट वर्ड यूज कर दिए अर्लियर टू। ठीक है, तो बात समझ में आ गई, तो ऑप्शन आपका ए हो गया। इट इज़ नोन का यूज करते हैं हम लोग, अगर ऐसा दिखता है द प्रिजनर इज नोन या कुछ इट इज़ रेंड वगैरह, ठीक है, तो ऐसा अगर वर्ड यूज होता है तो यहाँ पे हम लोग इट इज़ का यूज करके भी थ्री लगाते हैं और उसके बाद हम लोग आगे काम कर देते हैं। Can she writing an interesting story, तो can sorry can she write an interesting story, क्या हुआ, एक इंटरेस्टिंग स्टोरी लिख सकती है। देखिए टेंस चेंज नहीं होगा, कैन का कैन पहले आ जाएगा, जो अगर पैसिव वॉइस बनाते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस का तो वर्ड वही रहेगा, ठीक है, बाकी जो है से ले आइए, कैन कैन आ गया, ऑब्जेक्ट क्या है इसका, इंटरेस्टिंग स्टोरी, तो कैन के बाद an interesting an interesting story ले आइए, और उसके बाद कैन के बाद बी प्लस भी थ्री लगा दीजिए। कैन का भी पैसिव वॉइस बनेगा, कैन के बाद बी प्लस भी थ्री लगा दीजिए, कैन के बाद भी, ठीक है, ये सब लगा सकते हैं। अगर सेल आ गया तो shall be plus V three, ठीक है, ठीक है, तो ये सब होता है। तो क्या हो गया आपका, आपका हो गया can an interesting story be written by her, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। The poet Blake wrote many poems for children, ठीक है, जो पोएट ब्लैक है क्या किए थे, बहुत सारे पोएम लिखे हैं चिल्ड्रन के लिए। तो हम लोग यहाँ पे क्या यूज करेंगे, तो यहाँ पे आपका सबसे पहले आएगा मेनी पोएम्स पहले ले आएंगे, क्या आएंगे, मेनी पोएम्स को लेके आएंगे। तो many poems were written for children by the poet Blake. Generally जो देखिएगा एजेंट लास्ट में बाई के बाद लगता है ना, बाई प्लस एजेंट। तो यहाँ पे कौन सा सेंटेंस था, ये था आपका सिंपल पास्ट, तो सब्जेक्ट प्लस भी टू का पैटर्न था, ठीक है। तो पैसिव वॉइस क्या उससे बन जाएगा इसका, फिर फिर आप लगा, लगा लीजिए इज एम क्या बोलते हैं वाज वेयर लगा लीजिएगा, उसके बाद भी थ्री लगा लीजिएगा। तो पोएम्स के अनुसार प्लूरल है तो वेयर लग गया, उसके बाद भी थ्री लगा दीजिएगा, और बाकी तो सेम है फॉर चिल्ड्रेन और उसके बाद बाई प्लस एजेंट, ठीक है। Each person exhibited exhibited various facial expression, exhibited मतलब शो करना होता है, दिखाना होता है। तो ये हर एक पर्सन क्या हुआ, अलग अलग तरह का फेशियल एक्सप्रेशन को दिखाया। फिर से वही बात है, एग्जिबिटेड यानी कि भी टू है तो क्या आ जाएगा इसका, was were plus V three जाएगा, बात समझ में आ रहा है। तो वेरियस फेशियल एक्सप्रेशन जो है, ठीक है, क्या है, वेरियस फेशियल एक्सप्रेशन एक प्लूरल वर्ड हो गया, तो उसके अनुसार वेयर लग जाएगा, वाई तो लगेगा नहीं। उसके बाद भी थ्री एग्जिबिटेड लगेगा और बाई ईच पर्सन लास्ट में लग जाएगा एजेंट, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन आपका डी आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। The girl the girls ate a mango yesterday, तो क्या हुआ, गर्ल्स जो थी से एक मैंगो खाई, ठीक है, क्या कि गर्ल्स जो है से एक मैंगो खाई कल, देख लीजिएगा। अब यस्टरडे रहा था ना इनडायरेक्ट स्पीच में, तो उसका द प्रीवियस डे हो जाता है, ठीक है, क्या होता है द प्रीवियस डे, लेकिन पैसिव में नहीं होता है चेंज, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में चेंज होता है, ठीक है, समझ चुके हैं ना। तो यहाँ पे वर्ड्स चेंज कभी नहीं हो सकता है एक्टिव पैसिव वॉइस में, इनडायरेक्ट में होता है, तो इसको थोड़ा सा याद रखिए, कंफ्यूजन हो जाता है। तो अ मैंगो आपका आ जाएगा पहले, तो अ मैंगो उसके अनुसार वाज लगना चाहिए। सेंटेंस देख लीजिएगा, एट है ना, ईट एट, तो भी टू हो गया, तो वाज के बाद ईट का भी थ्री ईटिन लग गया, उसके बाद बाय द गर्ल्स यस्टरडे हो जाएगा वर्ड यूज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है your manners irritate me, your manners irritate me, आपका जो मैनर है, जो बात करने का तरीका है, वो उसको बहुत इरिटेट होते हैं हम उससे। तो योर मैनर्स इरिटेट मी, तो उसके अनुसार क्या आना चाहिए, मी को सबसे पहले उठा के लाइए तो आई आ जाएगा, आई के अनुसार एम लग लगेगा, उसके बाद भी थ्री लगा दीजिए, उसके बाद बाय योर मैनर्स हो जाएगा। ये है present indefinite tense. Present indefinite tense में is am are plus V three use होता है ना पैसिव वॉइस में, ठीक है। तो आई के साथ एम लगता है, उसके बाद V three by your manners लगा दीजिए, एजेंट आपका हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है the boys laughed at the old man, क्या हुआ, अब लाफ के साथ हम लोग प्रीपोजिशन एट लगाते हैं, याद रखिएगा। तो बॉयज लाफ्ट है, फिर से देखिएगा पास्ट इंडेफिनिट है तो कहाँ जाएगा, was were plus V three, तो द ओल्ड मैन, इसका देखिए ऑब्जेक्ट को ले आइए आप लोग पहले, द ओल्ड मैन, उसके अनुसार एक मैन है तो वाज लगेगा, वी थ्री लगाइए, लाफ्ट प्रीपोजिशन लगा दीजिएगा एट, उसके बाद बाय द बॉयज लास्ट में एजेंट को उठा के यहाँ पे लगा दीजिए, तो ऑप्शन नंबर आपका ए चला जाएगा। Ideas are generated by the group discussions, क्या हुआ, idea are generated by group discussions, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, सबसे पहले ग्रुप डिस्कशन को यहाँ से उठा के ले आइए, तो ग्रुप, अब देखिए ये सेंटेंस जो है ना एक्टिव वॉइस में नहीं है, ये पैसिव वॉइस में है। Ideas are generated by group discussion, तो इसको पैसिव वॉइस है, समझिए थोड़ा सा, डिस्कस तो क्या ही नहीं, एक्टिव वॉइस में इसको कन्वर्ट करना होता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। सेंटेंस जो होता है कभी कभी एक्टिव भी पैसिव दे देता है, अभी पैसिव भी दे देगा, तो पैसिव में हमेशा बताया हूँ इज एम आर के बाद भी थ्री लगता है, तो ध्यान से देखिएगा, ठीक है। बाई वगैरह वर्ड अगर यूज रहेगा तो, तो पैसिव वॉइस होगा। तो एक्टिव में कैसे होगा, ग्रुप डिस्कशन सबसे पहले उठा के लाइए, उसके बाद देखिएगा आर जनरेटेड बताया था ना अभी, यानी कि प्रेजेंट टेंस है, तो ग्रुप डिस्कशन जनरेट लग जाएगा उसका अनुसार वी फाइव होता है, अब वी वन वी फाइव, उसके बाद आइडिया लगा दीजिए, तो ग्रुप डिस्कशन जनरेट आइडियाज, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। Is M R plus V three present indefinite tense का रूल होता है, ठीक है। Who is singing such a sweet song, चलिए हु का आप लोग पैसिव वॉइस पता है ना, बाई हुम होता है, क्या होता है, by whom, W H O M, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। हु का बाई हुम हो गया तो बाई हुम लगा दीजिए, उसके अनुसार क्या लगना चाहिए, सच अ स्वीट सॉन्ग आएगा, आएगा पहले, तो उसके अनुसार इज लगेगा, तो by whom is such a sweet song being sung, क्या है बीइंग संग, क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है तो इज एम आर के बाद बीइंग लग, उसके बाद भी थ्री लगता है, तो इज लग गया आपका। उसके बाद देख लीजिएगा such a sweet song subject आ गया, उसके बाद बीइंग, उसके बाद भी थ्री, तो आपको ऑप्शन नंबर बी चला जाएगा, ठीक है।
इसमें गलत क्यों? क्योंकि बीइंग वर्ड यूज नहीं किया है। पैसिव वॉइस में जब होता है कंटिन्यूअस में बीइंग का वर्ड यूज होता है ना, बीइंग ये वाला वर्ड बी I N G, तो ये वर्ड देख लीजिए कोई भी कंटिन्यूअस में लगता है। तो यही सारा क्वेश्चन था। एक्टिव पैसिव बहुत लार्ज मतलब लार्ज नंबर में यहाँ पे डिस्कस किया मैं, एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट। तो इसको देखिएगा थोड़ा ध्यान से, ठीक है। रूल्स तो इसका बहुत सारा है बट इसको ध्यान से कीजिएगा तो हो जाएगा, और इसका बहुत ज़्यादा वेटेज रहेगा आप लोग का एग्जाम में। तो बाकी यहाँ तक पहुँच गए होंगे तो थैंक यू वेरी मच, और नहीं पहुँचे तो भी थैंक यू वेरी मच। बाकी Learners Garage Education को सब्सक्राइब कीजिए, आप आपके एग्जाम के लिए बहुत सारी चीज़ मैं यहाँ प्रोवाइड करा रहा हूँ। और हाँ, एक इन्फॉर्मेशन अब जनरल साइंस का क्वेश्चन अब आप लोग को मिलने, मिलेगा, ठीक है। जनरल साइंस का वीडियो आप लोग को देखने को मिलेगा। तो चलिए, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ लिखे में व्यस्त रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे भारतम।